दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है एक महिला से। उसका नाम होता है अन्ना जैसन। वो रेलवे स्टेशन पर बैठी रहती है। वहां से एक एक्सप्रेस ट्रेन गुजरती है और उसकी आंख में कचरा चला जाता है। जैसन वहीं रिफ्रेशमेंट रूम में जाती है और एक महिला से पानी लेकर पानी में रुमाल भिगोकर आंख से कचरा निकालने की कोशिश करती है। वहीं पर एक हार्वे नाम का व्यक्ति बैठा रहता है। वो जैसन को कहता है, क्या मैं कुछ मदद कर सकता हूँ? हार्वे उसकी आंख में से कचरा निकाल देता है। हार्वे की ट्रेन आ जाती है और वो वहां से चला जाता है। जैसन भी अपने घर आ जाती है। जैसन अपने पति ग्रहम को कहती है, एक्सप्रेस ट्रेन जा रही थी, मेरी आंख में कचरा चला गया। रिफ्रेशमेंट रूम में एक आदमी था, उसने कचरा निकाला। हार्वे आ रहा होता है। जैसन भी वहीं बैठी रहती है। हार्वे जैसन को कहता है, मुझे पहचाना आपने? मैंने आपकी आंख से कचरा निकाला था। जैसन कहती है, बिल्कुल याद है, पिछले हफ्ते की तो बात है। हार्वे बैठ जाता है और कहता है, मैं पेशे से डॉक्टर हूँ और हफ्ते में एक बार यहाँ आता हूँ। जैसन कहती है, मैं भी यहाँ हफ्ते में एक बार आती हूँ। मेरा ऑफिस नजदीक है, जब गर्मी हो तो लंच के समय मैं यहाँ आना पसंद करती हूँ। हार्वे कहता है, हम रिफ्रेशमेंट रूम में फिर मिलेंगे। जैसन कहती है, आप ज्यादा ही दिलचस्पी ले रहे हैं। हार्वे कहता है, वाकई मेरा ये मतलब नहीं था, क्या आपको बुरा लगा? जैसन कहती है, बिल्कुल नहीं, मैं वहाँ जरूर आऊंगी। फिर हार्वे वहाँ से चला जाता है। वे दोनों फिर रिफ्रेशमेंट रूम में आकर बातें करने लगते हैं। जैसन फिर घर आ जाती है। जैसन अपने पति ग्रहम को कहती है, आज मैं फिर डॉक्टर से मिली थी। ग्रहम कहता है, किसी को आंख से कचरा निकालने दोगी तो वो जिंदगी भर का दोस्त तो बन ही जाएगा और जब मिलेगा तो हाय हेलो तो कहेगा ही। जैसन कहती है, ये ठीक रहेगा अगर हम उनको खाने पर बुलाए तो। ग्रहम कहता है, आंख से कचरा ही तो निकाला है, कोई ऑपरेशन तो नहीं किया है। हार्वे जैसन के ऑफिस ही आ जाता है और वे दोनों घूमने के लिए बाहर निकल जाते हैं। वे दोनों बैठकर एक मिस्ट्री पैलेस में खेल देखते रहते हैं। फिर वे दोनों वहां से भी उठकर जाने लगते हैं। उन दोनों को जैसन की एक दोस्त देख लेती है, डोली। जैसन कहती है, हम लोग इस तरह क्यों मिल रहे हैं, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, ये बहुत खतरनाक है। हार्वे कहता है, जिंदगी का दूसरा नाम खतरा है, सड़क पर चलना खतरनाक है, सब कुछ खतरनाक है। फिर वे दोनों वहां से चले जाते हैं।
एक दिन हार्वे जैसन को कार में घुमाने के लिए ले जाता है और वे एक जगह आ जाते हैं। हार्वे कहता है, हम प्यार करने लगे हैं, पिछले हफ्ते ही पता चला ना। जैसन कहती है हाँ। और फिर वे दोनों घूमते रहते हैं। जैसन फिर घर आ जाती है। जैसन अपने पति से गुस्से से में बात करती है, जैसे कि अब उसका मन अपने पति के साथ नहीं लगता, उसे अब हार्वे के साथ ही समय बिताना ज्यादा अच्छा लगने लगा है। हार्वे अपनी पत्नी को कहता है, क्या हमने कभी प्यार किया था? वो कहती है, शायद किया होगा। देखो प्यार करना ऐसी बात नहीं जो कभी रुकता नहीं, रोकना पड़ता है, लेकिन प्यार डर को भगा सकता है, पर अगर दर्द देता है तो भविष्य की उजली उम्मीद भी देता है। समझे? इतना काफी है। हार्वे और जैसन रिफ्रेशमेंट रूम में होते हैं। हार्वे कहता है, मैं जा रहा हूँ स्टेफन के घर, वहाँ इंतजार करूँगा तुम्हारा, मैं उसका पता लिख देता हूँ। हार्वे फिर वहाँ से चला जाता है। जैसन अपने घर जाने के लिए ट्रेन में बैठ जाती है, लेकिन फिर वो चलती हुई ट्रेन में से उतर जाती है और हार्वे से मिलने स्टेफन के घर आ जाती है। वे दोनों एक कमरे में आकर इंटीमेट होने की कोशिश करते हैं, पर तभी घर के अंदर स्टेफन आ जाता है। हार्वे जैसन को कहता है, मैं उसे लिविंग रूम में लेकर जाता हूँ और तुम सामने के दरवाजे से निकल जाना। हार्वे उसे ड्रिंक बनाकर देता है और जैसन वहाँ से चली जाती है। स्टेफन जैसन का पर्स उठाकर हार्वे को देता है और कहता है, पहले ही बता देना चाहिए था ना, बता देते तो मैं जल्दी नहीं आता। और स्टेफन जैसन को बाहर जाते हुए भी देख लेता है। जैसन वहां से रिफ्रेशमेंट रूम में आ जाती है। हार्वे जैसन का सामान लेकर उसके पास रिफ्रेशमेंट रूम में आ जाता है। हार्वे कहता है, कैसा लग रहा है? जैसन कहती है, ऐसा लग रहा है कि मैं कह नहीं सकती, मुझे लगा मैं वैसिया हूँ और शायद वो हंसा भी होगा। हार्वे कहता है, बिल्कुल नहीं, उसे गलत फहमी हुई, पर मैंने उसे समझा दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। जैसन कहती है, पर बात तो वैसी ही थी ना, माना क्यों नहीं कि हम सीक्रेट लवर है, जिनके पास मिलने को जगह नहीं, उनका घर नहीं हुआ एक बाजार हो गया। हार्वे कहता है, हम दोनों एक दूसरे से इतना प्यार करते हैं तो। जैसन कहती है, प्यार काफी नहीं होता, दूसरी चीजें भी होती है, इज्जत, सेल्फ रिस्पेक्ट। शुरू में तो सब कुछ अच्छा ही लग रहा था, चर्च के पास मिलना, साथ में खाना खाना एक मासूमियत थी, पता नहीं क्यों ये फिर गंदा और वाहियात बन गया। फिर वे साइड में खड़े हो जाते हैं। हार्वे कहता है, मुझसे शादी करोगी? जैसन कहती है, नहीं। हार्वे कहता है, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे ही मिलते रहेंगे हफ्ते में सिर्फ एक बार। जैसन कहती है, बस बहुत हो गया, अब इसे रोकना होगा। हार्वे कहता है, तुमसे मिलना जरूरी है, तुमसे मिल सकता हूँ ना?
जैसन कहती है, अगले हफ्ते। फिर जैसन वहां से चली जाती है। अगले हफ्ते फिर वे दोनों मिलते हैं। हार्वे कहता है, शायद वक्त तुमसे बिछड़ने के दर्द को भुला दे, पर वक्त तुम्हारे प्यार की यादों को नहीं छीन सकता। जैसन कहती है, इस पल में तो मर जाना ही आसान लगता है। हार्वे कहता है, मर जाओगी तो मुझे भूल जाओगी, मैं चाहता हूँ कि मुझे याद रखो। फिर वे दोनों वहाँ से रिफ्रेशमेंट रूम में आ जाते हैं। वहाँ उनकी मुलाकात डोली से होती है। हार्वे की ट्रेन आ जाती है और हार्वे वहाँ से चला जाता है। डोली कहती है, तुम उसे कैसे मिली? जैसन कहती है, एक दिन मेरी आंख में कचरा चला गया था, इन्होंने निकाला। डोली कहती है, मेरी आंखों में भी कचरा गिरता रहता है, पर आज तक किसी खूबसूरत नौजवान ने नहीं निकाला। जैसन कहती है, एक्सक्यूज मी। जैसन बाहर आकर देखती है तो ट्रेन में हार्वे जा चुका होता है। जैसन फिर वहां से अपने घर आ जाती है। दोस्तों, एक अजनबी शादीशुदा महिला और पुरुष का आपस में मिलना और प्यार करना प्यार नहीं होता, हवस होती है। पुरुष को ये समझना चाहिए कि अगर वो किसी शादीशुदा महिला से प्यार करेगा तो उस महिला के पति और बच्चों को बहुत दुख होगा और उनका पूरा घर बर्बाद हो जाएगा। और महिला को भी ये सोचना चाहिए कि अगर वो अपने पति के अलावा किसी दूसरे व्यक्ति से प्यार करेगी तो उसके पति और बच्चों की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। लेकिन ऐसे बहुत ही कम पुरुष और महिला होते हैं जो अपने और दूसरों के परिवार के बारे में सोचते हैं, नहीं तो सब मजा लेने के पीछे पड़े रहते हैं। और यहीं पर कहानी खत्म हो जाती है दोस्तों।